Hello friends, welcome to Gurukul CLASSES. जैसा कि आपको पता है कि हम यहाँ पे modal paper को डिस्कस कर रहे हैं और आज हम यहाँ डिस्कस करने वाले हैं Reasoning, Reasoning के थर्ड मॉडल, modal paper. इससे पहले हम दो modal paper को ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। ये हमारा तीसरा modal paper है Reasoning का, जिसमें हम 25 क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। तो चलिए टाइम वेस्ट न करते हुए यहाँ पे अपने क्वेश्चन को हम डिस्कस करना शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन देखिए आया है, यदि मास्टर का संकेत वर्गीकरण, अब देखिए चाहे कहिए संकेत वर्गीकरण या कहिए कूट भाषा, इससे पहले भी अगर आप देखेंगे तो फर्स्ट पार्ट में ऑलरेडी इस तरह के क्वेश्चन को हम डिस्कस कर चुके हैं, तो सेम उसी टाइप का क्वेश्चन है। तो देखिए कह रहा है कि यदि मास्टर का संकेत वर्गीकरण या फिर कूट भाषा 432765 हो और नियर का संकेत वर्गीकरण, संकेत वर्गीकरण कहिए या फिर कहिए कूट भाषा 9635 हो, तो टेस्टर का संकेत वर्गीकरण या फिर कूट भाषा क्या होगी। अब इसमें देखिए 4 ऑप्शन दिए गए हैं। अब इसको हमें, अ, डिस्कस कैसे करना है, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, मास्टर को सीरियल में लिख देंगे। जैसे ये देखिए मास्टर इस तरह लिख देंगे, जैसे ऊपर एम आ जाएगा, फिर A S T E R हो जाएगा। अब हम क्या करेंगे, जो इसका कूट भाषा जो दिया है उसको एक के बाद एक सामने लिख देंगे। जैसे देखिएगा एम के सामने 4 आएगा, ए के सामने 3 आएगा, एस के सामने 2 आएगा, टी के सामने 7, ई के सामने 6, आर के सामने 5 आएगा। और फिर देखिए दूसरा वर्ड दिया है कि और नियर का संकेतिक संकेत वर्गीकरण, तो नियर को भी इसी तरह लिख लेंगे, एन का 9 कर देंगे, ई का 6 कर देंगे, ए का 3 कर देंगे और आर का 5 कर देंगे। अब देखिए हमारे पास दो वर्ड दिए गए हैं और दोनों के अलग अलग कोडिंग है। अब इसी कोडिंग में से देखकर हमें नया जो शब्द है tester, T A S T E R, इसकी कोडिंग हमें निकालनी है। तो देखिएगा टी का सबसे पहले देखेंगे, देखिए टी का 7 दिया है फर्स्ट में, तो हम यहाँ पे 7 कर देंगे। फिर देखिएगा ए का, अगर ए का देखेंगे देखिए सेकंड में और सेकंड और फर्स्ट दोनों में देखिए 3 3 दिया है, तो यहाँ पर भी 3 कर देंगे। फिर देखिए एस का देखेंगे तो एस का देखिए फर्स्ट वाले में देखिए आया है 2, तो यहाँ पर भी 2 कर देंगे। फिर देखिए टी का देखिए फर्स्ट वाले में देखिए 7 आया है, तो हम यहाँ पर भी 7 कर देंगे। फिर देखिएगा ई, ई का देखेंगे तो दोनों में आया है फर्स्ट सेकंड में देखिए दोनों में आया है 6, तो यहाँ पर भी 6 कर देंगे। और देखिए आर दोनों में आया है 5, तो हम यहाँ पर भी क्या कर देंगे 5। तो अब हमें सभी का कोडिंग वर्ड मिल गया। हमारे पास जो नया जो कोडिंग वर्ड है वो हमें पता चल गया कि 73276 5। अब ये देखेंगे ऑप्शन कहीं आया है, देखिए ऑप्शन नंबर सी में है, तो सी नंबर हमारा ऑप्शन सही हो जाएगा। सेकंड नंबर क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है कि यदि कूट भाषा में पेन को वृक्ष कहा जाए, वृक्ष को सड़क मार्ग कहा जाए, सड़क मार्ग को आकाश कहा जाए तथा आकाश को रेल मार्ग कहा जाए तथा रेल मार्ग को पर्यावरण कहा जाए, तो बताइए कि हवाई जहाज कहाँ उड़ता है। तो देखिएगा ये हमारा क्वेश्चन हो गया। अब इसको कैसे सॉल्व करेंगे, तो सबसे पहले क्या करेंगे, जो शब्द जैसे बोल रहा है उसको वैसे ही नोट कर लेंगे। देखिए पहला क्या कह रहा है कि पेन को वृक्ष कहा जाए, तो हम पहले पेन के सामने वृक्ष लिख देंगे। फिर देखिएगा कह रहा है कि वृक्ष को सड़क मार्ग कहा जाए, फिर उसके नीचे आप क्या करेंगे, वृक्ष के सामने लिख लीजिए सड़क मार्ग, मतलब पेन को वृक्ष कहा जाए और उसके बाद कह रहे हैं वृक्ष को सड़क मार्ग कहा जाए तो वृक्ष लिख कर सड़क मार्ग कर देंगे। उसके बाद कह रहे हैं कि सड़क मार्ग को आकाश मार्ग कहा जाए, आकाश कहा जाए तो सड़क मार्ग एक तरफ लिख देंगे, एक तरफ आकाश लिख देंगे। फिर कह रहे हैं कि आकाश को रेल मार्ग कहा जाए तो एक तरफ आकाश लिख देंगे, एक तरफ रेल मार्ग लिख देंगे। अब कह रहे हैं कि रेल मार्ग को पर्यावरण कहा जाए तो अब देखिए एक तरफ लिख देंगे रेल मार्ग और एक तरफ लिखेंगे पर्यावरण। अब देखिए इस तरह हमने लिखा क्यों, क्योंकि देखिए क्वेश्चन कह रहा है कि अगर हम इसको ये मान लें, अगर ये कहें जैसे मान लीजिए पहला देखिए आया है कि पेन के सामने हमने वृक्ष लिखा है, अगर ये कहें कि किताब किससे लिखी, अगर ये कहें कि कॉपी में लिखने के लिए किस चीज़ का प्रयोग आप करते हैं, तो चूंकि पेन बराबर यहाँ वृक्ष हो गया, अगर अगर इस क्वेश्चन को पढ़ने के बाद अगर आपसे आंसर कोई पूछेगा तो आप पेन नहीं कहेंगे, कहेंगे वृक्ष से लिखते हैं। क्यों? क्योंकि हमने मान लिया है कि पेन बराबर हो गया वृक्ष। अब पेन को हम वृक्ष मान के चलेंगे, मतलब पेन के स्थान पर वृक्ष यूज होने लगेगा, उसका नाम वृक्ष अब हो गया है। तो ये वैसे वृक्ष कहीं आएगा तो वृक्ष को हम बोलेंगे सड़क मार्ग, अगर सड़क मार्ग की बात कहीं आएगी तो हम आकाश बोलेंगे, और कहीं आकाश की बात आएगी तो हम रेल मार्ग कहेंगे, रेल मार्ग की बात आएगी तो पर्यावरण कहेंगे। तो अब देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है कि कि बताइए हवाई जहाज़ कहाँ उड़ता है। तो अब देखिएगा हवाई जहाज़ कहाँ उड़ता है, अगर हम जनरली बात करें तो हवाई जहाज़ आकाश में उड़ता है, तो आंसर होना चाहिए आकाश, लेकिन हमने आकाश को मान लिया है क्या, रेल मार्ग मान लिया है, तो आकाश को अब हम क्या बोलेंगे, रेल मार्ग बो, बोलेंगे। तो इसलिए जब बोलेंगे हवाई जहाज़ कहाँ उड़ता है तो हवाई जहाज़ उड़ता है आकाश में, लेकिन हमने आकाश को रेल मार्ग मान लिया है, तो अब बोलेंगे हवाई जहाज़ रेल मार्ग पर उड़ता है। तो रेल मार्ग देखेंगे ऑप्शन कहीं आया है, देखिए ऑप्शन नंबर बी में है, तो हमारा बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। थर्ड नंबर देखिए क्वेश्चन आया हुआ, देखिए कह रहा है कि देखिएगा यहाँ आया है चौंसठ है, फिर इक्यासी है, फिर हंड्रेड मतलब सौ आया है, उसके बाद क्वेश्चन मार्क लगाकर बीच में फिर आया है एक सौ चौवालीस। अब ये संख्याएं कैसे आई हैं, इन जो भी संख्याएं हैं इनमें आपस में क्या रिलेशन है हमें ये पता लगाना है। देखिए जैसे पहला है चौंसठ है, चौंसठ के बाद इक्यासी आ गया, तो चौंसठ में ऐसा क्या किया गया कि वो इक्यासी हो गया, फिर इक्यासी में ऐसा क्या कर दिया गया कि वो हंड्रेड हो गया। अगर ये हम कनेक्शन समझ पाएंगे तो आगे जो क्वेश्चन मार्क है उसमें भी हम क्या करेंगे, जो भी इसमें फॉर्मूला यूज़ किया गया होगा उसी फॉर्मूले को यूज़ करके जो क्वेश्चन मार्क है वहाँ पे भी जो भी मिसिंग वर्ड है, जो भी संख्या, उसको हम निकाल लेंगे। और लास्ट वाला जो एक सौ चौवालीस है, जब उसमें भी वही प्रक्रिया करेंगे, सेम फॉर्मूला लगाएंगे तो एक सौ चौवालीस वो हो जाएगा। तो इसमें ऐसा क्या किया गया है तो जानते रहिएगा, अगर हम देखें कि चौंसठ और इक्यासी के बीच में कितने संख्याओं की गैपिंग है तो आपको पता चलेगा कि सत्रह की गैपिंग है। तो जब सत्रह चौंसठ में सत्रह आप ऐड कर देंगे तो हो जाएगा इक्यासी। अब मान लीजिए हमारे पास इक्यासी हो गया है, तो अब हमें ये देखना है कि इक्यासी में ऐसा क्या किया गया कि हंड्रेड हो गया है। तो इक्यासी और हंड्रेड के बीच की गैपिंग आप देखेंगे तो उन्नीस आएगा। उन्नीस देखिएगा पहले में आया था सत्रह की गैपिंग, दूसरे में आ रहा है उन्नीस की गैपिंग। इसका मतलब पहले में सत्रह और दूसरे में उन्नीस, मतलब अठारह नाकर एक संख्या गैपिंग करके आया है। तो इसका मतलब हमारा फॉर्मूला एक संख्या की गैपिंग के कॉन्सेप्ट से चल रहा है। तो पहले हम सत्रह ऐड किया तो इक्यासी हो गया, फिर इक्यासी में हम उन्नीस ऐड कर रहे हैं तब हंड्रेड हो रहा है। तो इसका मतलब कि अब जो होगा हंड्रेड में फिर जब हम ऐड करेंगे, पहले में सत्रह तो एक गैपिंग करके उन्नीस हुआ, जब फिर एक गैपिंग करके फिर ऐड करेंगे तो हो जाएगा इक्कीस, तो हम इक्कीस को ऐड कर देंगे तो हो जाएगा एक सौ इक्कीस। तो हमारा जो है आंसर भी होगा एक सौ इक्कीस होगा, लेकिन हमारा क्या ये फॉर्मूला सही है वो आगे की संख्या से मैच कराएंगे। अब क्या करेंगे, एक सौ इक्कीस हो गया तो पहले में हमने सत्रह को ऐड किया, दूसरे में उन्नीस को ऐड किया, एक एक संख्या की गैपिंग पे, तीसरे पे हमने इक्कीस को किया। अब चौथे में क्या करेंगे, एक संख्या गैप, इक्कीस को ऐड किया था तो बाईस नहीं करेंगे, अब की तेईस करेंगे। जब तेईस कर देंगे तो आ जाएगा एक सौ चौवालीस। इसका मतलब हमारा फॉर्मूला एक सौ एकदम सही है, तो हमारा जो आंसर होगा वो होगा एक सौ इक्कीस। एक सौ इक्कीस देखिए कहाँ है, देखिए ऑप्शन नंबर सी में है, तो हमारा सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। फोर्थ नंबर देखिए क्वेश्चन क्या है, देखिए क्वेश्चन क्या है कि टेन आया है, इलेवन आया है, ट्वेंटी आया है और फोर्टी फाइव आया है और लास्ट में देखिए आ गया है क्वेश्चन मार्क, मतलब आगे आने वाली संख्या कौन सी हमें ये ज्ञात करना है। अब देखिए इसमें हम हमें करना क्या है, सबसे पहले इन, इन वर्ड जो भी यहाँ पे जो अंक दिए गए हैं इनका आपस में पहले रिलेशन हमें देखना है। जैसे टेन में ऐसा क्या कर दिया गया कि इलेवन हो गया, फिर इलेवन में ऐसा क्या कर दिया गया कि ट्वेंटी हो गया, फिर ट्वेंटी में ऐसा क्या कर दिया गया कि फोर्टी फाइव हो गया। अगर ये कॉन्सेप्ट समझ जाएंगे तो आगे आने वाली संख्या हम ऑलरेडी जान जाएंगे। देखिए इसमें किया क्या गया है, तो इसमें जाहिर सी बात है आपको पता है कि दस में अगर हम एक जोड़ देंगे तो क्या हो जाएगा ग्यारह, मतलब अगर वन ऐड कर देंगे टेन में तो क्या हो जाएगा इलेवन हो जाएगा। तो सेम वो कॉन्सेप्ट है, लेकिन डायरेक्ट ऐसे ऐड नहीं किया गया है, उसमें एक का एक में गुणा किया गया है। जब एक का एक में ही गुणा कर देंगे तो एक आ जाएगा, और अब एक जो आ गया उसमें जब ऐड कर देंगे टेन को ऐड कर देंगे तो हो जाएगा इलेवन। उसी प्रकार से विषम संख्याओं का आपस में ही गुणा किया गया है, जैसे एक में एक का गुणा कर दिया गया एक हो गया, एक को जब आपने दस में क्या किया ऐड कर दिया तो इलेवन हो गया। अब एक के बाद विषम संख्या कौन आती है, तीन आती है, तो अब तीन में तीन का गुणा कर देंगे तो हो जाएगा नौ, नौ में जो आप इलेवन जो आया था इलेवन को जब ऐड कर देंगे तो हो जाएगा कितना ट्वेंटी। अब देखिए तीन के बाद क्या आता है विषम संख्या पाँच आता है, जब पाँच का आप पाँच में गुणा करेंगे तो हो जाएगा पच्चीस, और पच्चीस में जब बीस को ऐड कर देंगे तो हो जाएगा फोर्टी फाइव, मतलब पैंतालीस हो जाएगा। उसी प्रकार से अब पाँच के बाद विषम संख्या कौन आती है, सेवन आती है। जब सेवन को सेवन में गुणा करेंगे मतलब सात का सात से गुणा कर देंगे हो जाएगा उनचास, उनचास में जब आप पैंतालीस को ऐड कर देंगे तो हो जाएगा नाइन्टी फोर, मतलब हो जाएगा चौरानवे। तो चौरानवे देखेंगे यहाँ कहीं ऑप्शन आया, देखिए ऑप्शन नंबर सी में है, तो हमारा सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। हमें यही कॉन्सेप्ट यूज करना है, जानते रहिए।
फिफ्थ नंबर देखिए क्वेश्चन कह रहा है कि देखिए सबसे पहले निर्देश दिया गया है कि फाइव से सिक्स निम्न दिए गए प्रत्येक प्रश्न में अक्षर श्रेणी में रिक्त पद को ज्ञात कीजिए। तो देखिएगा यहाँ पे क्वेश्चन में क्या दिया है, देखिए फाइव नंबर देखिए दिया है डी के जी। तो सबसे पहले यहाँ क्वेश्चन को हम करेक्ट कर लेंगे, यहाँ पे क्वेश्चन में मिस्टेक किया गया है। देखिए यहाँ आया है डी के जी, यहाँ डी के जी नहीं होगा बल्कि डी जी के होगा, यहाँ उल्टा कर दिया गया है। तो हम यहाँ क्वेश्चन को पहले सही कर लेंगे। पहले क्या लिखेंगे, डी जी के और उसके आगे वाली जो भी यहाँ दिए गए हैं शब्द वो सभी सही हैं जो लेटर्स दिए गए हैं। तो पहला क्या होगा, डी जी के होगा, उसके बाद जी के पी, उसके बाद क्वेश्चन मार्क, उसके बाद होगा पी वी सी। तो ये हमारा क्या है, एक्चुअल करेक्ट क्वेश्चन हो गया। अब इसको हमें सॉल्व कैसे करना है ये तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, सबसे पहले ए टू जेड हम यहाँ ए बी सी डी लिख लेंगे। तो A B C D A to Z लिखने के बाद फिर जी तक और लिख लेंगे, मतलब ए टू जेड ए से लेकर जेड तक करेंगे और लिखने के बाद फिर ए से लेकर जी तक फिर से लिख लेंगे। तो ये हम हमने मान लीजिए ए बी सी डी हमने लिख दिया। अब हम देखेंगे इन शब्दों का आपस में रिलेशन क्या है। तो देखिएगा हमारा चूंकि शब्द यहाँ डी से शुरू हो रहा है, हमारा क्वेश्चन डी से शुरू हो रहा है, तो ए बी सी का यहाँ कोई मतलब नहीं, इसलिए ए बी सी को हम काट दे रहे हैं क्योंकि इसका भी कोई मतलब नहीं है। अब डी से शुरू हुआ तो हम यहाँ देखेंगे डी और जी के बीच में क्या रिलेशन है। तो देखिए डी और जी के बीच में दो लेटर की गैपिंग है, ई और एफ का। जब ई एफ को हम काटेंगे तो हमें जी मिलेगा, मतलब पहले में दो की गैपिंग। अब जी और के में कितनी की गैपिंग है, तीन की गैपिंग। अब अगर हम ध्यान से देखें तो हमें जो शब्द मिला है वो है डी जी के। और देखिए कि जो पहला जो क्वेश्चन में जो पहला ग्रुप था वो भी क्या था, डी जी के। तो डी जी के को हम यहाँ नोट कर लेंगे। अगर आप ध्यान से देखें तो जो पहले का जो दो है जी के, देखिए जी के जो है देखिए फिर से रिपीट हुआ है, तो हम यहाँ से फिर से रिपीट कर देंगे। अब देखिए हमारा जो नेक्स्ट लेटर है वो है पी आया है। तो देखिए पी के बीच में कितने की गैपिंग, के और पी के बीच में अगर आप देखेंगे तो चार की गैपिंग आई। अब देखिएगा यहाँ सीक्वेंस ये भी देखिए गैपिंग वाला भी बढ़ रहा है। पहले में क्या आया था, पहले में दो की गैपिंग, फिर दूसरे वाले में तीन की गैपिंग, अब तीसरे वाले में चार की, मतलब गैपिंग में भी एक एक बढ़ता जा रहा है। तो चलिए हम यहाँ पे पी को नोट कर ले रहे हैं। अब देखिए क्वेश्चन कह रहा है कि आगे आने वाले जो ग्रुप जो है लेटर का वो कौन सा होगा। तो देखिएगा हमारा क्वेश्चन जैसे पहले में देखिएगा लास्ट के दो जो है शुरू में आ गए थे, अब इसमें भी जैसे आया है जी के पी आया है, तो पहले के पी को फिर से हम नोट करेंगे। अब के पी को हम नोट कर चुके हैं। अब आगे आने वाला जो लेटर होगा वो कौन सा होगा हमें ये पता करना है। तो देखिएगा अभी क्या था, दो लेटर की गैपिंग में सबसे पहले क्या था, दो की गैपिंग, फिर दूसरे वाले में तीन की गैपिंग, फिर तीसरे वाले में चार की गैपिंग। अब जो होगा पी के बाद जो आएगा वो पांच गैपिंग के बाद आएगा। तो पांच गैपिंग के बाद अगर आप देखेंगे तो आपको वी मिलेगा, तो वी को हम यहाँ पे नोट कर लेंगे। अब नेक्स्ट लेटर के ग्रुप में आ जाएंगे। देखिए नेक्स्ट में फिर से क्या करना पड़ेगा, जो पहले जो है यहाँ पे जो तीसरे जो रो में आपको दिख रहा है, जैसे के पी वी में पहले पी और वी को हमें नोट करना पड़ेगा, तो इसको हम पहले नोट कर ले रहे हैं। अब देखिए हमारा यहाँ पे पी और वी हो गया। अब देखिए अगर हम बात करें पी और बी, पी और वी के बीच में कितने लेटर की गैपिंग हमने रखा था, फाइव की रखा था। इसका मतलब अब वी के बाद जो आएगा अब सिक्स लेटर की गैपिंग, मतलब एक एक गैपिंग बढ़ती जा रही है। तो अब देखेंगे वी, वी के बाद सिक्स लेटर के बाद कौन सा आता है, तो वी के बाद अगर सिक्स लेटर काउंट करेंगे आप तो आ जाएगा सी। इसका मतलब आगे आने वाला जो हमारा वर्ड जो लेटर होगा वो होगा सी, तो हम सी को यहाँ नोट। अब अगर आप ध्यान से देखें तो हमारे पास फोर ग्रुप बन गए हैं।
कर लेंगे।
देखिए पहला ग्रुप है डी जी के, दूसरा है जी के पी, तीसरा है के पी वी और चौथा आपका है पी वी सी। अब इन चारों ग्रुप को अगर आप क्वेश्चन से मैच करें तो आपको सेम मैच कर रहा होगा। देखिए पहला मिल गया डी जी के, तो डी जी के कैसे आया ये आप समझ चुके हैं। फिर देखिएगा आया है जी के पी, जी के पी कैसे आया है ये भी आप समझ चुके हैं। अब सेम उसी कॉन्सेप्ट पे आगे आने वाला जो, जो ग्रुप ऑफ जो लेटर होगा वो आप समझ चुके होंगे, वो होगा हमारा के पी वी। तो यहाँ के पी वी जो है वो मिसिंग है, उसके आगे आने वाला देखिए आगे है पी वी सी, ये भी मैच कर रहा है, तो हमारा एक ही है जो मिसिंग है वो कौन सा है, के पी वी।
अब आंसर में हम चेक करेंगे, देखिए के पी वी कहाँ आया है। देखिए के पी वी आया है ऑप्शन नंबर बी, तो हमारा बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। सिक्स नंबर देखिए क्वेश्चन हमारा, देखिए जो सिक्स नंबर क्वेश्चन है ये भी ऑलमोस्ट फाइव नंबर क्वेश्चन पर ही बेस्ड है, सेम उसी तरह है क्वेश्चन, बिल्कुल भी कहीं भी अंतर नहीं है, बस थोड़ा सा लॉजिक का अंतर रहेगा। देखिए क्वेश्चन में क्या है, ई आई ओ, फिर देखिए दूसरे में है आई ओ यू और तीसरे में है ओ यू ए और देखिए लास्ट में है क्वेश्चन मार्क, मतलब लास्ट में क्या आएगा ये हमें बताना। अब देखिएगा इसमें तो सभी वर्ड का अगर कनेक्शन देखिए, देखिए आया है पहले में है ई आई ओ और दूसरे में देखिए आई ओ रिपीट होकर यू बढ़ गया है, फिर तीसरे में ओ यू बढ़कर ए बढ़ गया है, तो इसका मतलब कि जो लास्ट वाला आएगा उसमें यू और ए आएगा, हमें एक ही वर्ड का एक, एक ही लेटर का हमें पता लगाना है। अब इसके लिए हम अगेन ए टू जेड मतलब ए से लेकर जेड तक ए बी सी डी लिखेंगे और उसके नीचे ए से लेकर जी तक भी लिख देंगे, जैसा आपको दिख भी रहा है ये ऑलरेडी लिखकर आ चुका है। अब देखिए हमारा क्वेश्चन चूंकि ई से शुरू हुआ है तो ई से पहले जो ए बी सी डी आया है इसको हटा देंगे क्योंकि हमारा क्वेश्चन ई के ई से आगे बढ़ेगा। अब देखिएगा क्वेश्चन में आया है ई आई ओ, तो पहले हम देखेंगे ई और आई के बीच में क्या कनेक्शन, तो देखिए ई और आई के बीच में तीन की गैपिंग है, और देखिएगा फिर आई और ओ के बीच में देखेंगे तो फाइव की गैपिंग है। अगर इस तरह देखें तो हमारे पास एक वर्ड मिल गया ई आई ओ, पहले में तीन की गैपिंग और दूसरे में कितनी है फाइव की, मतलब पाँच की गैपिंग है, तो हमें एक वर्ड मिल गया ई आई ओ। अब ई आई ओ मिल गया तो हम आई ओ को पहले कॉपी करेंगे, तो आई ओ पर दूसरे वाले लाइन में लिख लेंगे। अब हमें क्या चाहिए, यू आएगा। देखिए दूसरे में क्या है यू, तो हमें यू देखेंगे तो यू देखेंगे, यू और देखेंगे कि जो ओ आया है और यू के बीच में कितने की गैपिंग है, तो देखिएगा ओ और यू के बीच में भी फाइव की ही गैपिंग है, तो चलिए यहाँ पे यू हमने लिख दिया चूंकि क्वेश्चन में आया भी है। अब ओ यू को फिर कॉपी करेंगे तो अब हमें क्या चाहिए, ए चाहिए, तो अब
यू और ए के बीच में कितनी गैपिंग, तो अगर हम देखें तो यू और ए के बीच में भी फाइव की ही गैपिंग है, तो हम यहाँ पे ए लिख देंगे। अब देखिएगा सभी में, अब देखिए शुरू में क्या था तीन की गैपिंग, बाकी सभी में एक सीक्वेंस बन गया है कि फाइव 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 की गैपिंग चल रहा है। अब क्या करेंगे, यू और ए को फिर कॉपी करेंगे। अब आगे का वर्ड क्या होगा, चूंकि फाइव फाइव का ही अभी सीक्वेंस चल रहा है तो आगे आने वाला वर्ड भी फाइव लेटर के बाद ही होगा, तो फाइव ए आ चुका है। ए के बाद अगर फाइव की काउंट कर जैसे अगर गिनेंगे तो B C D E F, F तक आएगा। अब अगला जो हमारा लेटर होगा वो आना चाहिए जी, क्योंकि फाइव का सीक्वेंस चल रहा है तो इसमें भी हम फाइव ही मान के चलेंगे, तो आने वाला जो हमारा लेटर होगा वो जी होगा, तो यहाँ पे हम जी भी नोट कर देंगे।
लेकिन अगर आप ध्यान से देखिए हमारे पास जो नया वर्ड है यू, वो है यू ए जी।
और अगर आप आंसर के रूप में जो ऑप्शन दिए गए हैं अगर उसमें यू ए जी देखेंगे आपको कहीं नहीं मिलेगा। इसका मतलब हमारा यू ए जी और जो हमने जो नया सीक्वेंस जो आगे बढ़ाया है वो बिल्कुल ही गलत हो गया है। अब क्या किया जा सकता है, अब जानते रहिए कि एक चीज़ और अगर आप ध्यान से देखें तो देखिए जो पहला जो गैपिंग था, जैसे ई और आई के बीच में तीन की गैपिंग आया है, तो जानते रहिएगा इस सीक्वेंस इसमें क्या किया गया है कि जो पहला जो, जो लेटर था उनके बीच में तीन की गैपिंग रखा गया है, बाद में जो तीन बार आए हुए उनमें पाँच पाँच की गैपिंग रखा गया है और लास्ट वाले में फिर तीन की गैपिंग कर दिया। मतलब शुरू में तीन की गैपिंग, लास्ट में तीन की गैपिंग और बीच में तीन बार जो आए हैं उनमें पाँच पाँच की गैपिंग। इसका मतलब कि लास्ट वाले में अब हमें तीन की गैपिंग रखना पड़ेगा, तब जाके हमारा आंसर आएगा।
जब तीन की गैपिंग लास्ट में आप करेंगे तब आपको वर्ड मिलेगा यहाँ पे यू ए ई, और यू ए ई देखिए आया है ऑप्शन नंबर सी में आया है, तो हमारा यही आंसर हो जाएगा।
सेवन नंबर देखिए क्वेश्चन लिखिए, उससे पहले देखिए कुछ निर्देश लिखा है, पहले उसको पढ़ ले रहे हैं। देखिए लिखा क्या है कि सेवन से एट मतलब सात से आठ निम्न दिए गए प्रत्येक अक्षर क्रम में कुछ अक्षर छूटे हुए हैं जो उसी क्रम में अक्षर क्रम के नीचे विकल्पों में से एक के रूप में दिए गए हैं। प्रत्येक प्रश्न में सही विकल्प का चयन कीजिए। अब देखिए हमारा क्वेश्चन क्या है, देखिएगा सबसे पहले डब्ल्यू आया है, फिर देखिए डॉट करके आया है ए एक्स वाई, फिर डॉट, फिर वाई, फिर डॉट, फिर इसके बाद सी और जेड आया है, फिर डॉट करके आया है डी, फिर बी ए बी और उसके बाद डॉट कर दिया गया। ये हमारा क्या है क्वेश्चन। अब इसमें फिल करना है कि क्या इसमें फिल किया जाएगा। हमारे पास फोर ऑप्शन है, इन फोर ऑप्शन में से कोई ना कोई एक फिल होगा। अब इसको कैसे फिल करेंगे, क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले सबसे पहले हमें क्वेश्चन को समझना पड़ेगा कि ये क्वेश्चन आखिर किस फॉर्मेट में है, इसका सीक्वेंस कैसे चल रहा है। तो आइए इसका पहले सीक्वेंस हम जान लेते हैं। देखिए सबसे पहले हम नोट करेंगे डब्ल्यू एक्स, उसके बाद एक्स वाई, उसके बाद वाई जेड, उसके बाद जेड ए, उसके बाद ए बी, उसके बाद सी, ये हम कर लेंगे। और देखिए बीच बीच में स्पेस बताया गया है, जैसे देखिए डब्ल्यू एक्स के देखिए बाद स्पेस करके फिर एक्स वाई लिखा गया है, फिर स्पेस करके वाई जेड लिखा गया है, फिर स्पेस करके जेड ए है, फिर स्पेस करके लिखा है ए बी सी। तो ये बीच में क्या फिल करना है, बीच में ज़्यादा कुछ नहीं, बस आप ए बी सी डी लिख दीजिए, ए बी सी डी। अब ये देखिए पूरा हमारा फॉर्मेट बन गया। तो एक्चुअल हमारा यही, ये जो वर्ड लिखे गए हैं, एक्चुअल हमारा क्वेश्चन इस तरह होना चाहिए। अब इसमें हम ये देखेंगे कि इसमें मिसिंग क्या है। अब इसको मिसिंग देखने के लिए यहाँ क्वेश्चन भी रखना पड़ेगा। तो ये देखिए यहाँ पे क्वेश्चन भी रख दिया गया है। अब आप मैच करा सकते हैं ये कहाँ पे कौन सा वर्ड है, जो मतलब यहाँ पे कौन सा लेटर है और कहाँ पे कौन सा लेटर मिसिंग है। जो लेटर जहाँ मिसिंग है उसी को यहाँ पे हम नोट करते हैं। जैसे देखिए शुरू से देखिए डब्ल्यू के बाद यहाँ देखिएगा एक्स मिसिंग है तो यहाँ एक्स नोट कर लेंगे। फिर देखिएगा ए एक्स वाई मिल गया। इसके बाद देखिए बी मिसिंग है तो हम यहाँ बी लिख लेंगे। फिर देखिए वाई मिल गया। फिर देखिए वाई के बाद जेड मिसिंग है, जेड को यहाँ नोट कर लेंगे। उसके बाद देखिए
सी जेड हो गया। अब जेड के बाद देखिए ए मिसिंग है तो फिर से यहाँ ए लिख देंगे। फिर देखिए डी भी है, फिर ए भी है और बी भी है। उसके बाद देखिए सी मिसिंग है तो हम सी को भी नोट कर लेंगे।
अब देखिए हमारे जो लेटर निकल के आए हैं वो है X B Z A C. तो देखेंगे X B Z A C option में कहाँ आया है, देखिए आया है ऑप्शन नंबर ए में आया है, तो हम ए नंबर को Click कर देंगे।
एट्थ नंबर देखिए क्वेश्चन सेम उसी तरह है जैसे सेवन नंबर था, इसमें भी क्या करना है देखिएगा इसमें दिया है ए दिया है, उसके बाद डॉट करके सी बी, उसके बाद डॉट करके ए सी बी ए ए, उसके बाद डॉट करके बी ए ए सी, उसके बाद फिर डॉट कर दिया है। अब इसमें भी हमें फिल करना है जो भी यहाँ पे स्पेस दिए गए हैं और उस चार ऑप्शन दिए गए हैं। अब इसमें कौन सा फिल करना है, सबसे पहले अगेन हम पहले क्वेश्चन को समझेंगे क्वेश्चन ये है क्या। तो देखिएगा सबसे पहले क्वेश्चन को हम कैसे करेंगे, देखिएगा जैसे आपको स्क्रीन में देखिएगा सबसे पहले क्या रहेगा, ए ए सी बी, फिर A A C B, A A C B, A A C B, मतलब four time A A C B करके रहेगा। अभी हमारे फोर टाइम हो गए, इसका सीक्वेंस आप समझ ही चुके हैं कि बार बार रिपीट किया गया है A A C B, A A C B, A A C B, A A C B. अब क्या करेंगे, इसी पे अब क्वेश्चन को हम रख देंगे और हमें पता चल जाएगा कौन सा यहाँ पे लेटर यहाँ पे मिसिंग है। तो जैसे हम यहाँ पे देखिएगा क्वेश्चन यहाँ रख दिया गया है। अब देखिए इसमें मिसिंग क्या है, देखिएगा ए आया है, देखिए ए के बाद दूसरा ए मिसिंग है तो हम यहाँ ए तुरंत नोट कर लेंगे। फिर देखिए सी बी मिल गया है, सी बी के बाद देखिए ए फिर मिसिंग है तो फिर से ए नोट कर लेंगे। फिर देखिए ए भी मिल गया, सी भी मिल गया, बी भी मिल रहा है, ए मिल गया, ए मिल गया। अब देखिएगा सी मिसिंग है तो सी यहाँ नोट कर लेंगे। फिर देखिए बी भी मिल गया है, ए ए भी मिल गया है, सी भी मिल गया है। फिर अगेन देखिए बी में यहाँ मिसिंग है तो बी भी को भी नोट कर लेंगे।
अब हमारे पास जो लेटर मिला है वो है ए ए सी बी। तो हम देखेंगे किस ऑप्शन में सी बी आया है। देखिए ए ए सी बी है, ऑप्शन नंबर सी में है, तो हम सी नंबर को Click कर देंगे।
नाइन्थ नंबर यही क्वेश्चन कह रहा है कि निम्न दिए गए शब्दों में से ऐसा कौन सा शब्द है जो एक दूसरे से भिन्न है। इसका मतलब जो यहाँ पे फोर वर्ड दिए गए हैं या चार नाम दिए गए हैं, इन चारों में से तीन एक ही तरह के होंगे और एक कोई होगा जो इन सबसे अलग होगा। तो आइए चेक करते हैं। जैसे देखिए ऑप्शन ए में है लंदन, बी में है पेरिस, सी में है न्यूयॉर्क और डी में है मास्को। तो जानते रहिएगा ए जो है लंदन, ये क्या है, ये जानते रहिएगा ये यूके की राजधानी है। बी नंबर पर है पेरिस, ये क्या है, ये ये पेरिस जो है आपका फ्रांस की राजधानी है। और सी जो है न्यूयॉर्क, जानते रहिए ये एक सिटी है, कोई राजधानी नहीं है। और देखिए डी पे है मास्को, मास्को जो है ये जानते रहिए ये रशिया मतलब रूस की राजधानी है। इसका इसमें तीन राजधानियां दी गई हैं और एक जो है राजधानी नहीं है बल्कि एक शहर। जानते रहिएगा न्यूयॉर्क जो है केवल अमेरिका की एक सिटी है, अमेरिका की जो राजधानी है वो है वॉशिंगटन डीसी, इसलिए हमारा जो अलग वर्ड मीनिंग में जा रहा है वो है ऑप्शन नंबर सी, तो हम सी नंबर को Click कर देंगे। टेंथ नंबर यही क्वेश्चन कह रहा है कि निम्न दी गई संख्याओं में कौन सी संख्या भिन्न है। देखो ऑप्शन ए में है तैंतीस, बी नंबर पे देखिए छाछठ है, सी पे है पचपन और डी में है सतहत्तर। अब इनमें कौन सा अलग है तो जानते रहिए देखिएगा यहाँ पे हमारा जो ऑप्शन नंबर बी है यहाँ छाछठ मतलब जो सिक्सटी सिक्स है ये अलग अलग जा रहा है। क्यों? क्योंकि जो हमारी जो ए सी और जो हमारी डी है ये सब क्या है, विषम संख्या है, मतलब ये दो से नहीं कटेंगी, और जो बी आया है ये सम संख्या है, ये दो से कट जाएगी, इसलिए अलग जो जा रहा है वो है ऑप्शन नंबर बी, तो हम बी नंबर को Click कर देंगे।
इलेवन नंबर देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, देखिएगा सामने क्या दिया है, देखिए पढ़ाई, पढ़ाई के सामने विद्यालय, चिकित्सक के सामने देखिए चिकित्सा के सामने डॉक्टर, न्याय के सामने न्यायालय, खेल के सामने मैदान दिया। अब इनमें चारों में हमें कोई ऐसा एक देखना है जो अलग हो, जो सिमिलर ना हो। तो देखिएगा पी में देखिए एन ए में आया है पढ़ाई, पढ़ाई के सामने क्या है विद्यालय, पढ़ाई कहाँ होती है विद्यालय में होती है। फिर देखिए चिकित्सा, चिकित्सा का मतलब होता है आप कह सकते हैं इलाज। अब इलाज कहाँ होता है, अगर पढ़ाई विद्यालय में होती है तो चिकित्सा होती है हॉस्पिटल में, लेकिन हॉस्पिटल यहाँ नहीं बोला गया, यहाँ डॉक्टर कह दिया गया। फिर देखिएगा न्याय क्या आया है, न्याय कहाँ होता है न्यायालय में होता है, और खेल कहाँ होता है खेल के मैदान में होता है। तो देखिएगा पढ़ाई विद्यालय में होती है, न्याय न्यायालय में होता है, खेल मैदान में होता है, और चिकित्सा कहाँ होता है हॉस्पिटल में, लेकिन हॉस्पिटल के बजाय यहाँ डॉक्टर कर दिया गया, तो हमारा जो अलग जा रहा है वह है ऑप्शन नंबर हमारा बी, तो हम बी नंबर को Click कर देंगे। ट्वेल्व नंबर देखिए आया है क्वेश्चन, देखिए क्या है, देखिए उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश के सामने देखिए लखनऊ आया है, मध्य प्रदेश के सामने भोपाल आया है, और महाराष्ट्र के सामने पुणे आया है, और देखिएगा बिहार के सामने क्या है पटना आया है। अब देखिएगा इसमें अगर आप ध्यान से देखिए तो इसमें, अ, प्रदेश के सामने उनकी राजधानियों के नाम दिया है, तो हमें देखना है कि कौन सा इसमें मैच नहीं कर रहा है। अगर आप ध्यान से देखें तो ऑप्शन नंबर हमारा जो सी है महाराष्ट्र, महाराष्ट्र के सामने देखिए दिया है पुणे, जो कि महाराष्ट्र की जो राजधानी है वो है मुंबई, लेकिन यहाँ पुणे दे दिया गया है, और बाकी सभी में देखिए दिया है उत्तर प्रदेश में लखनऊ, तो ये राजधानी दिया है, ये मैच कर रहा है। फिर देखिएगा मध्य प्रदेश में भोपाल दिया, ये भी राजधानी है। देखिए डी में आया है बिहार, बिहार की राजधानी पटना है, ये भी सही है। इसका मतलब जो हमारा सीक्वेंस चल रहा है, पहले प्रदेश दिया है, फिर उसके बाद क्या दिया है, उसके बाद राजधानियाँ दिया है, लेकिन यहाँ जो महाराष्ट्र में है ये मैच नहीं कर रहा है, तो यहाँ पे हमारा जो ऑप्शन होगा सी नंबर को Click कर देंगे, हमारा सी ही आंसर हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पुणे के बजाय मुंबई होना चाहिए था। थर्टी नंबर देखिए क्वेश्चन क्या है, देखिए क्वेश्चन मार्क के स्थान पर कौन सा अंक आएगा। देखिए कि दिया क्या गया है, देखिए तीस दिया है, चालीस दिया है, फिर पचास दिया है, फिर बारह दिया है, सोलह दिया है, फिर देखिए बीस दिया है, और लास्ट रो में देखिए आया है साठ दिया है, अस्सी दिया है, उसके बाद क्वेश्चन मार्क दिया है। अब इसमें ऐसा हमें क्या ऐसा करें कि ये जो सीक्वेंस हमें समझ में आ जाए इसमें एक्चुअल में किया क्या गया है। तो जानते रहिए कि इसमें किया क्या गया है। सबसे पहले क्या किया गया है, अगर फर्स्ट रो की बात करें जैसे तीस, चालीस, पचास, ये कैसे आया है, तो इसमें दस का गुणा किया गया है, दस का गुणा तीन में किया गया है, तो दस तिया क्या हो जाएगा, तीस हो जाएगा। फिर दस का गुणा जब चार में कर देंगे तो क्या हो जाएगा, चालीस हो जाएगा। फिर दस का गुणा पाँच में कर देंगे तो क्या हो जाएगा, पचास हो जाएगा। इसका मतलब आगे आने वाला जो रो है इसमें भी तीन चार पाँच का ही सीक्वेंस बनना चाहिए। मतलब हमें जो गुणा करेंगे पहले तीन से करना है, फिर चार से करना है, पाँच से करना है, और यही संख्या आनी चाहिए जो नीचे वाली संख्या जो है ट्वेल्व हो गया आपका, सिक्सटीन हो गया और ट्वेंटी हो गया। तो देखिए अगर हम इसमें एक बात करें तो अगर चार का गुणा तीन में करें, अगर चार का गुणा तीन में कर देंगे तो हो जाएगा बारह, फिर चार का गुणा अगर चार में कर देंगे तो हो जाएगा सोलह, चार का गुणा पाँच में कर देंगे तो हो जाएगा बीस। तो देखिए इसमें भी तीन चार पाँच ही हो रहा है। अब देखिएगा ये भी हमारा सीक्वेंस आ गया, तो इसका मतलब इसमें भी गुणा किया गया है तीन चार पाँच से, लेकिन किससे किया गया है, चार से किया गया है। अब देखिएगा इसी टाइप से अगर हम लास्ट रो की बात करें, जैसे साठ अस्सी और लास्ट में कौन सा क्वेश्चन मार्क आ गया है, अगर इसकी हम बात करें तो अगर हम इसको बीस का करें, 20 का गुणा अगर तीन से करें तो हो जाएगा साठ, अगर 20 का गुणा चार से करें तो हो जाएगा अस्सी, और 20 का गुणा अगर पाँच से करेंगे तो हो जाएगा सौ। इसका मतलब हमारा जो आंसर होगा वो होना चाहिए हंड्रेड। तो हंड्रेड देखिए ऑप्शन नंबर बी में है तो हम बी नंबर को Click कर देंगे। ऐसे भी थोड़ा समझ सकते हैं। देखिएगा अगर रो की बात अगर कॉलम से हम अगर इसको सॉल्व करें, कॉलम ऊपर देखिए आया है तीस, और तीस का अगर डबल कर देंगे तो देखिए लास्ट में कितना है साठ आ गया। उसी तरह देखिएगा सेकंड नंबर पे आया है चालीस, अगर चालीस का हम डबल कर देंगे तो क्या हो जाएगा अस्सी हो जाएगा। फिर देखिएगा ऊपर आया है पचास, अगर पचास का हम डबल कर देंगे तो क्वेश्चन स्थान पे क्या आ जाएगा हंड्रेड आ जाएगा। तो ऐसे भी आप समझ सकते हैं। फोर्टीन नंबर देखिए क्वेश्चन कह रहा है कि क्वेश्चन क्वेश्चन मार्क के स्थान पर कौन सी संख्या आएगी। देखिए त्रिकोण दिए हैं, तीन त्रिकोण दिए गए हैं। जैसे पहले त्रिकोण में देखिए एक तरफ दिया है चार दिया है, एक तरफ तीन दिया है, और फिर देखिएगा बीच में दिया है उनचास त्रिकोण के अंदर, और देखिए इसी में सेकंड में देखिए एक तरफ फाइव दिया है, एक तरफ सिक्स दिया और बीच में देखिए दिया है एक सौ इक्कीस। उसी तरह देखिए थर्ड में दिया है एक तरफ सात दिया है, एक तरफ आठ दिया और बीच में आया है क्वेश्चन मार्क। तो अब देखिएगा इसमें करना क्या है। अब इसमें देखिए जैसे पहले की बात करें, देखिए पहले में आया फोर आया है और एक तरफ थ्री आया, तीन चार और तीन को ऐसा क्या कर दिया गया बीच में उनचास आ गया। उसी तरह पाँच और छः को ऐसा क्या कर दिया गया एक सौ इक्कीस आ गया। अगर ये दोनों सीक्वेंस समझ जाएंगे तो थर्ड में सात और आठ का क्या ऐसा करेंगे कि क्या संख्या आ जाए ये भी हम समझ जाएंगे। अब देखिए इसको सॉल्व कैसे करेंगे, तो जानते रहिएगा पहले हम दोनों संख्याओं को जोड़ देंगे। जो चार और तीन है, जब चार और तीन को हम जोड़ देंगे तो हो जाएगा सात। अब देखिए जोड़ने के बाद जो संख्या आएगी उस संख्या को उसी संख्या से गुणा कर देंगे। जैसे चार और तीन क्या हो गया सात हो गया। अब सात का सात से ही जब गुणा कर देंगे हो जाएगा उनचास, तो बीच की संख्या निकल आएगी। उसी तरह पाँच और छः को जब आपस में जोड़ देंगे तो हो जाएगा ग्यारह, और ग्यारह का जब ग्यारह में ही गुणा कर देंगे तो हो जाएगा एक सौ इक्कीस, तो बीच की संख्या फिर निकल आई। उसी तरह से जब सात और आठ को आपस में जोड़ देंगे तो जोड़ने के बाद आ जाएगा पंद्रह, और पंद्रह का जब पंद्रह से ही गुणा कर देंगे तो हो जाएगा दो सौ पच्चीस, और दो सौ पच्चीस देखिए ऑप्शन नंबर सी में है, तो हमारा यही आंसर हो जाएगा, तो हम सी नंबर को Click कर देंगे। फिफ्टीन नंबर देखिए क्वेश्चन करा है कि सीमा की तरफ संकेत करते हुए सुमित ने कहा वह मेरे पुत्र के दादाजी की पत्नी की इकलौती पुत्र वधू है, तो सीमा सुमित से किस प्रकार से संबंधित है। तो देखिएगा सबसे पहले ध्यान से पढ़ेंगे, जैसे जैसे उसको पढ़ते जाएंगे वैसे वैसे उसका स्ट्रक्चर बनाते चले जाएंगे। तो देखिएगा सीमा की तरफ संकेत करते हुए सुमित कह रहा है, सुमित कह रहा है सीमा कहीं दूर खड़ी है, उसकी तरफ इशारा करते हुए कह रहा है कि वह वह मतलब जो सीमा है मेरे पुत्र के, तो मेरे पुत्र, तो पुत्र क्या है, सबसे पहले पुत्र को नोट कर लेंगे। अब मेरा चूंकि पुत्र है और मेरा मतलब कौन, मैं किसको कह रहा है, वो सुमित खुद को कह रहा है कि मेरे पुत्र, तो हम मान लेंगे कि सुमित का पुत्र है, तो यहाँ दर्शा देंगे सुमित एक जनरेशन ऊपर होगा, उसका पुत्र एक जनरेशन नीचे होगा, तो ऊपर सुमित लिख देंगे, नीचे पुत्र लिख देंगे। अब कह रहा है कि मेरे पुत्र के दादाजी, तो देखिएगा पुत्र के दादाजी कौन होंगे, पुत्र के दादाजी वही होंगे, पुत्र के दादाजी मतलब कि पुत्र के जो पिताजी के पिताजी, मतलब यहाँ जो सुमित हैं, सुमित के जो पिताजी होंगे वही सुमित के पुत्र के दादाजी लगेंगे। तो हम सुमित के ऊपर एक जनरेशन और जाएंगे, दादाजी मतलब सुमित के पिता, तो यहाँ लिख देंगे ऊपर पिता, पिता किसके हैं, सुमित के, और जो सुमित के पिता हैं वही उसके पुत्र के दादाजी कहलाएंगे। अब कह रहा है कि दादाजी की पत्नी, दादाजी की पत्नी मतलब सुमित के जो पिता हैं उसकी उनकी पत्नी, तो ये सुमित के पिता जो है उनकी पत्नी है, तो पत्नी जो है सेम जनरेशन की है, तो इसलिए डैश करके सामने पत्नी को लिख देंगे। अब जानते रहिएगा जो सुमित के पिता है, पिता की पत्नी सुमित की कौन कहलाएंगी, मम्मी कहलाएंगी। अब क्वेश्चन कह रहा है कि दादाजी की पत्नी की इकलौती पुत्रवधू है, तो पुत्रवधू कौन है, सीमा को कह रहे हैं। तो सीमा कौन है, इकलौती पुत्रवधू है। पुत्रवधू का मतलब होता है बेटे की जो पत्नी, मतलब जो बहू होती है, तो पत्नी हो गई, पिता की पत्नी हो गई। अब उनकी जो इकलौती पुत्रवधू मतलब बहू है, तो बहू एक जनरेशन नीचे आएगी, तो हम नीचे नीचे करके डैश करके लिख देंगे सीमा। सीमा को बोला गया है इकलौती पुत्रवधू है, तो पुत्रवधू किसको कहते हैं, बहू को कहते हैं। और जो है हमें पता है कि सुमित के पिता की पत्नी की पुत्रवधू, इसका मतलब कि सुमित की मम्मी की पुत्रवधू, और जो सुमित की मम्मी की जो पुत्रवधू मतलब जो बहू है, अब सुमित से और सीमा का क्या रिलेशन है, तो सुमित और सीमा पति पत्नी यहाँ हो जाएंगे, क्योंकि सुमित के जो पिता हैं वो उनकी पत्नी उसकी मम्मी कहलाएंगे, उसकी मम्मी की जो पुत्रवधू मतलब जो बहू होंगी सुमित की पत्नी ही तो होगी, तो सुमित की पत्नी है, तो इसलिए हम ऑप्शन नंबर ए में देखिए आया है पत्नी है, तो हम ए नंबर को Click कर देंगे। सिक्सटीन नंबर देखिए क्वेश्चन कह रहा है कि एक पुरुष की तस्वीर की तरफ संकेत करते हुए सरिता एक लड़की से कहती है कि इसकी माता की माता तुम्हारी माता है, तब बताइए कि वह लड़की उस वह तस्वीर वाले पुरुष से किस प्रकार संबंधित है। तो देखिए जैसे ये बोल रहा है क्वेश्चन वैसे इसको नोट करते जाएंगे। सबसे पहले देखिए एक पुरुष की तरफ तस्वीर, एक पुरुष की तस्वीर की तरफ इशारा करते हुए संकेत करते हुए सरिता कहती है कि इसकी, इसकी माता, इसकी मतलब उस पुरुष की माता, तो पुरुष को सबसे पहले नोट कर लेंगे। और पुरुष की माता जो है, तो चूंकि पुरुष से एक जनरेशन ऊपर है तो उसको सेकंड नंबर जनरेशन मतलब उसको ऊपर लिख। अब आगे क्वेश्चन कह रहा है कि इसकी माता की माता, इसकी मतलब जो पुरुष है उस पुरुष की माता की माता, तो माता पुरुष की ये हो गई सेकंड नंबर पे। अब माता की भी माता जो होंगी वो एक जनरेशन और ऊपर चली जाएंगी, तो मान लेंगे डैश करके हम ऊपर लिख देंगे माता की भी माता, तो हमारा जो सीक्वेंस बना नीचे पुरुष हो गया, पुरुष के ऊपर माता हो गई पुरुष की, और जो माता की माता जाएंगी एक जनरेशन और ऊपर आ जाएंगी। तो हम चाहे यहाँ पे वो कर सकते हैं, पॉइंट कर सकते हैं कि पुरुष हो गया एक जनरेशन, सेकंड सेकंड नंबर पे कर देंगे उसकी माता जनरेशन, और थर्ड नंबर पे कर देंगे माता की भी माता जो जनरेशन है। अब कह रहा है कि जो माता की माता है वो तुम्हारी माता है, मतलब उस लड़की से कह रही है कि जो पुरुष की मम्मी की जो मम्मी है वो तुम्हारी मम्मी लगी।
इसका मतलब जो लड़की है वो एक जनरेशन नीचे आ जाएगी, जब एक जनरेशन नीचे आएगी तो सेकंड नंबर पे आ जाएगी, तो हम सेकंड नंबर पे जो आया है तो वहाँ पे हम डैश करके लड़की को लिख देंगे। इसका मतलब जो सेकंड, जो पुरुष की मम्मी है और जो लड़की है ये दोनों आपस में क्या है, बहनें हैं। अब कह रहा है क्वेश्चन हमारा कह रहा है कि बताइए कि वह लड़की उस तस्वीर वाले पुरुष से किस प्रकार संबंधित है। तो सोच के बताइएगा, पुरुष की मम्मी की अगर वो बहन है तो वो पुरुष किस प्रकार, वो लड़की जो है वो पुरुष की क्या लगेगी, तो लड़की लगेगी मौसी। तो मौसी ऑप्शन देखें कहाँ है, देखो ऑप्शन नंबर सी में है, तो हम सी नंबर को Click कर देंगे।
सेवेंटीन नंबर देखिए क्वेश्चन कह रहा है कि अखिलेश अपने घर से विद्यालय के लिए प्रस्थान करता है। अब देखिए विद्यालय के लिए चला गया, लेकिन किस दिशा की तरफ चला गया ये नहीं बताया गया, उस दिशा को हम पर ही छोड़ दिया गया है कि हम किस दिशा को उससे चलाना चाह रहे हैं। फिर देखिए आगे क्वेश्चन कह रहा है कि सबसे पहले 20 मीटर चलने के बाद बाएं मुड़कर 10 मीटर चला। उसके बाद कह रहा है कि अंत में फिर दाएं मुड़कर 25 मीटर चला तो वह विद्यालय पहुंच गया। अब जान लीजिए जब विद्यालय पहुंच जाता है तो उसका जो फेस होता है वो पूर्व दिशा की तरफ रहता है। तो देखिएगा कह भी रहा है क्वेश्चन कि जहां पर वो पूर्व की ओर देख रहा था तो विद्यालय जाने के लिए वह सर्वप्रथम किस ओर चला था, ये हमारा क्वेश्चन। अब देखिए उसको सॉल्व करने के लिए इसको वन बाई वन करके हम इस चारों दिशाओं की ओर चलाना पड़ेगा। सबसे पहले क्या करेंगे, चाहे आप चाहे पूरब की दिशा की तरफ चलाइए, फिर चाहे पश्चिम या उत्तर या दक्षिण, लेकिन उसकी जब तक एंडिंग पूर्व दिशा की तरफ नहीं आएगी तब तक हम डायरेक्शन बदल बदल के चलाएंगे। लेकिन चूंकि क्वेश्चन को हम सॉल्व कर चुके हैं इसलिए इसको आपको इजीली बता दे रहे हैं कि जानते रहिएगा जब आप पहला उसका स्टेप अगर पूर्व दिशा की तरफ निकालेंगे, पहला अगर वो स्टेप पूर्व दिशा की ओर चलेगा तभी उसकी एंडिंग भी पूर्व ही दिशा की तरफ होगी। तो जानते रहिएगा। तो सबसे पहले किधर हमें चलाना है, पूर्व दिशा की ओर। तो हम करेंगे क्या, देखिए क्वेश्चन कह रहा है कि सबसे पहले वो 20 मीटर चला, मतलब जब वो विद्यालय पे गया, विद्यालय जाने के लिए प्रस्थान करता है तो सबसे पहले 20 मीटर चलना चलता है। तो हम मान लेंगे कि यहाँ से यहाँ तक मान लेंगे ये 20 मीटर हो गया। उसके बाद कह रहा है कि बाएं मुड़कर, तो बाएं जब आप पूर्व दिशा की ओर जा रहे होंगे तो आपका बायां किधर होगा, अगर इस डायग्राम के अकॉर्डिंग हम देखें जो भी यहाँ स्ट्रक्चर है तो उसके अनुसार आप बाएं आपको ऊपर पड़ेगा, बाएं मतलब लेफ्ट, लेफ्ट जो पड़ेगा आपका ऊपर पड़ेगा। तो मान ले रहे हैं कि लेफ्ट तरफ मुड़ गया, अब लेफ्ट तरफ मुड़ने के बाद 10 मीटर चला, तो मान लीजिए 10 मीटर, ये मान लीजिए यहाँ से यहाँ तक 10 मीटर हो गया। अब कह रहा है कि अंत में दाएं मुड़कर, अब दायां अगर मान लीजिए कि आप उत्तर दिशा की तरफ जा रहे हैं और उसके बाद अगर दायां की बात करें, दायां मतलब राइट, अगर राइट की बात करें तो राइट किधर होगा, पूर्व दिशा की तरफ होगा। इसका मतलब अब वो पूर्व दिशा की तरफ मुड़कर 25 मीटर चला, तो मान लेंगे यहाँ से यहाँ मान लेंगे ये 25 मीटर हो गया। अब 25 मीटर चला तो कह रहा है तो वह विद्यालय पहुंच गया। मान लीजिए वो विद्यालय पहुंच गया, कह रहे जहां पर वो पूर्व की ओर देख रहा, तो देखिएगा पूर्व ही की तरफ इसकी डायरेक्शन है, तो पूर्व की तरफ वो देख ही रहा है। तो कह रहा है तो विद्यालय जाने के लिए वो सर्वप्रथम किस ओर चला था, तो अब प्रथम स्टेप कहाँ चला है देख लीजिए, यहाँ बीच से जो जहाँ सेंटर से चला है 20 मीटर, तो 20 मीटर किस ओर चला है, पूर्व की ही चला है। तो इसका मतलब हमारा जो आंसर होगा वो होगा पूर्व दिशा की ओर। तो पूर्व देखिए कहाँ है, ऑप्शन नंबर डी में है, तो हम डी नंबर को Click कर देंगे।
एटीन नंबर देखिए क्वेश्चन कह रहा है कि यदि उत्तर के स्थान पर दक्षिण पूर्व व्यवस्थित हो जाए तो पश्चिम के स्थान पर कौन सी नई दिशा व्यवस्थित हो जाएगी। तो देखिए जैसे क्वेश्चन बोल रहा है उसी तरह हम नोट करेंगे। तो सबसे पहले क्या नोट करेंगे, उत्तर के स्थान पे दक्षिण पूर्व। तो देखिए मान लीजिए हमारा उत्तर हो गया, अब उत्तर के स्थान पे क्या है, दक्षिण पूर्व, मतलब उत्तर के जस्ट अपोजिट जाना है दक्षिण तरफ पहले। तो मान लीजिए उत्तर के तर, उत्तर से हम यहाँ दक्षिण आ गए। अब कह रहा है कि उत्तर बराबर क्या है, दक्षिण पूर्व। तो मान लीजिए कि दक्षिण पूर्व हो गया, तो मान लीजिए दक्षिण से पूर्व हो गया, तो ये मान लेंगे कि उत्तर बराबर हो गया दक्षिण पूर्व। अब कह रहा है कि
पश्चिम, तो मान लीजिए कि पश्चिम के स्थान पर कौन सी नई दिशा होगी। अगर उत्तर बराबर हो गया दक्षिण पूर्व, तो इसका मतलब पश्चिम की बात करें तो पश्चिम से ये हमारी लाइन जाएगी सीधे पूर्व की तरफ, तो अपोजिट जाएगी फिर से, तो यहाँ पश्चिम से आ गए पूर्व तरफ। अब कह रहा है कौन सी दिशा होगी, तो पूर्व ये आ चुके हैं, चूँकि यहाँ दक्षिण पूर्व पहले ही हो गया, उत्तर बराबर हो गया है, तो हमारे पास एक ही दिशा बच रही, वो बच रही उत्तर और पूर्व। तो हमारी जो नई दिशा होगी वो होगी उत्तर पूर्व। उत्तर पूर्व देखिए कहीं आया है, देखिए ऑप्शन नंबर बी में है, तो हमारा बी नंबर ऑप्शन आंसर हो जाएगा। 19 नंबर देखिए क्वेश्चन कह रहा है कि अनिल उत्तर की तरफ 4 मीटर चलता है, उसके बाद वह अपने दाएँ मुड़कर 3 मीटर तक चलता है, मतलब जाता है। बताइए कि वह अपने पूर्व स्थिति से किस तरफ एवं कितनी दूरी पर है। इसमें दो चीज़ें ज्ञात करनी है, हमें दिशा भी बताना है और दूरी भी बताना है। तो देखिएगा सबसे पहले क्वेश्चन क्या करें, सबसे पहले हम अपना डायग्राम बना लेंगे पूर्व पश्चिम उत्तर दक्षिण का। आप देखिएगा कैसे हमें पता है कि हमेशा जो भी चलता है कोई भी चीज़ वो सेंटर से चलना शुरू करता है। तो ये कह रहा है कि सबसे पहले उत्तर की तरफ, तो उत्तर की तरफ कितना आएगा 4 मीटर, तो हम मान लेंगे कि यहाँ से यहाँ तक हो गया, ये 4 मीटर हो गया उत्तर की तरफ मान ले रहे हैं। फिर कह रहा है उसके बाद वह अपने दाएँ मुड़कर, दाएँ मतलब अपना वो जो है राइट मुड़कर, तो राइट अगर हम देखें अगर उत्तर की तरफ जा रहा है तो उसका राइट पड़ेगा पूर्व दिशा की तरफ, तो मान लीजिए कि वो दाएँ तरफ मतलब पूर्व दिशा की तरफ वो जाता है कितना मुड़कर 3 मीटर, तो मान लीजिए कि यहाँ से यहाँ तक मान लेंगे 3 मीटर, फिर ये चल चला जाता है। अब कह रहे हैं कि बताइए कि वह अप, वह अपनी पूर्व स्थिति से किस तरफ मतलब किस दिशा की तरफ है और कितनी दूरी पे है। तो सबसे पहले हम दिशा जान लेंगे। तो देखिए दिशा अगर हम बात करें तो ये जिस दिशा पे है वो हमारी है उत्तर और पूर्व के बीच में है, जो अभी ना तो वो पूरी तरह से उत्तर में है ना तो पूरी तरह से पूर्व में है, बल्कि वो उत्तर और पूर्व के बीच में है। तो ये जो दिशा होगी वो होगी उत्तर पूर्व दिशा। तो ये मान लीजिए कि उत्तर पूर्व दिशा हो गई। अभी क्या कह रहा है कि कितनी दूरी पर है, तो उत्तर पूर्व के साथ साथ कितनी दूरी है, तो दूरी हम क्या करेंगे, तो दूरी आपका ये पाइथागोरस आप प्रमेय आप जो है इस्तेमाल करेंगे, इसमें यूज़ करेंगे, उस रूल के अकॉर्डिंग आप देखेंगे तो आ जाएगा 5 मीटर। तो 5 मीटर निकलेगा, तो हम 5 मीटर इस डिस्टेंस को मान लेंगे 5 मीटर। तो हमारा जो आंसर आएगा वो कितना दूरी है, 5 मीटर की दूरी पे है, और कौन सी दिशा है, उत्तर पूर्व। तो हम देखेंगे ऑप्शन में कहीं आया है कि 5 मीटर उत्तर पूर्व, देखिए कहीं आया है, देखिए आया है, उत्तर पूर्व, और ये देखिए आया है ऑप्शन नंबर देखिए सी, सी में देखिए आया है 5 मीटर उत्तर पूर्व, तो हमारा सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा।
जिनको पाइथागोरस
नहीं पता है उनके लिए दूसरा एक इजी तरीका है, आप इसको ऐसे भी कर सकते हैं। मान लीजिए आप मीटर बराबर मान लीजिए कि सेंटीमीटर, तो यहाँ मीटर मान लिखा है तो यहाँ कुछ देर के लिए मान लीजिए सेंटीमीटर। अभी क्या करेंगे कि जैसे कह रहा है कि 4 मीटर, तो आप एक लाइन खींचिए कि 4 सेंटीमीटर की, मान लीजिए 4 सेंटीमीटर की लाइन हो गई।
अब कह रहा है तीन मीटर, तो तीन मीटर जो है तो तीन मीटर को तीन सेंटीमीटर मान लीजिए, तो मान लीजिए तीन सेंटीमीटर हो गया। अब दोनों का लास्ट पॉइंट, एक स्टार्टिंग पॉइंट और लास्ट पॉइंट के बीच की गैपिंग आप कर लेंगे, जैसे स्केल से आप करेंगे तो वहाँ आपको निकलेगा यहाँ पे कि पाँच सेंटीमीटर। तो सेंटीमीटर मीटर को हमने सेंटीमीटर माना था, अगर मान लीजिए पाँच सेंटीमीटर हो गया तो मान लीजिए पाँच मीटर हो जाएगा, तो हम ऐसे भी निकाल सकते हैं।
नेक्स्ट नंबर देखिए ट्वेंटी नंबर देखिए क्वेश्चन कह रहा है कि यदि प्लस प्लस का अर्थ माइनस हो और माइनस अर्थ प्लस हो और गुणा जो गुणे का जो निशान होता है उसका अर्थ जो है भागे का निशान हो जाए और भागे का जो निशान है वो गुणे का निशान में कन्वर्ट हो जाए, तो
बीस गुणे चार प्लस पाँच माइनस छः भागे दो कितना होगा, ये हमारा क्वेश्चन है। लेकिन इस क्वेश्चन को हमें पहले सही करना पड़ेगा क्योंकि सारे निशान बदल देने के लिए बोल दिया गया है। कि आपको बताया गया कि जैसे प्लस का माइनस कर देना है, माइनस का प्लस कर देना, भागे का गुणे में कर देना है और गुणे का भागे में कर देना है। तो पहले हम क्वेश्चन को सही कर लेंगे। तो जहाँ पे बीस गुणे चार आया है तो बीस गुणे चार को हम कर लेंगे बीस भागे चार, उसके बाद जहाँ चार के बाद प्लस है तो उसको माइनस कर लेंगे, फिर पाँच के बाद देखिए माइनस है तो माइनस को हम प्लस में कर लेंगे, और जहाँ छः में देखिए छः के बाद क्या आया है, यहाँ भागे का निशान है तो गुणे का निशान लगा देंगे, उसके बाद प्लस टू करके उसके बाद इक्वल करके फिर क्वेश्चन मार्क लगा देंगे। अब हमारा जो यहाँ पे है ये एक्चुअल हमारा क्वेश्चन ये है। अब इसका हमें आंसर ज्ञात करना है।
देखिए अगर हम इसको हम सॉल्व करें, अगर हम 20 में 4 से भाग देंगे तो हमें पता है कि चार पंचे बीस होता है तो 5 निकल कर आएगा। तो ये दो संख्याओं का जो रिजल्ट क्या निकल कर आया, 5 निकल के आया। अब बचा क्या, बचा माइनस पाँच प्लस छः गुणे दो और इक्वल करके क्वेश्चन मार्क। तो इसको हम नोट कर लेंगे, एक एक संख्या को सॉल्व करेंगे। चार पंचे बीस हो गया, अब बाकी जितना क्वेश्चन बचा है उसको ऐसे ही नोट कर देंगे।
अब हमारे पास क्वेश्चन देखिए क्या आया है कि पाँच माइनस पाँच प्लस सिक्स गुणे दो और इक्वल करके क्वेश्चन मार्क है। अब इसमें से फिर हम क्या करेंगे, देखिए सबसे पहले क्या करेंगे, पाँच माइनस पाँच देखिए आया है तो यहाँ पे पाँच में से पाँच घटाएंगे तो क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, तो यहाँ जीरो नोट कर देंगे। अब हमारा क्वेश्चन क्या बचा, प्लस सिक्स गुणे टू इक्वल करके क्वेश्चन मार्क, इसको ऐसे ही नोट कर लेंगे। अब देखिए क्वेश्चन क्या हमारे पास है, अब देखिए क्वेश्चन है जीरो प्लस सिक्स गुणे दो इक्वल करके, मतलब बराबर का चिन्ह लगा के क्वेश्चन मार्क है। अब इसको सॉल्व करना है तो हम क्या करेंगे, जीरो में जब छः को जोड़ देंगे तो क्या हो जाएगा, छः ही हो जाएगा। बचा क्या हमारा क्वेश्चन, गुणे दो इक्वल करके क्वेश्चन मार्क। अब अगर हम छः को दो में अगर गुणा कर देंगे तो छः दूनी क्या हो जाएगा, बारह हो जाएगा और बारह ही हमारा आंसर होगा। बारह देखिए कहाँ है, ऑप्शन नंबर सी में है, तो हम सी नंबर को Click कर देंगे। ट्वेंटी वन नंबर देखिए क्वेश्चन कह रहा है कि दादा का जो संबंध दादी से है वैसा ही संबंध निम्न विकल्पों में से किसका है। तो जानते हैं दादा का दादी का क्या रिलेशन है, पति और पत्नी का है। तो इसी टाइप का हमें रिश्ता देखना है। देखिए ऑप्शन नंबर ए है चाचा भतीजी, तो बिल्कुल चाचा चाची होता तो सही हो जाता, लेकिन यहाँ गलत है। फिर देखिए पिता पुत्री नहीं, पिता पुत्री नहीं, पिता माता या तो होना चाहिए था। फिर देखिए सी में है राजा रानी, तो राजा हो गए पति और रानी हो गई पत्नी, तो ये क्या है, पति पत्नी का रिश्ता है। और देखिए डी में है कुत्ता पिल्ला, ये बिल्कुल भी मैच नहीं कर रहा, इसलिए हमारा ऑप्शन नंबर सी जो होगा सी सही हो जाएगा, राजा रानी। ट्वेंटी टू नंबर देखिए क्वेश्चन कह रहा है कि फुटबॉल का क्रिकेट से वही संबंध है जो टेनिस का संबंध है, तो टेनिस का संबंध किससे है, तो पहले हम जानेंगे फुटबॉल और क्रिकेट का क्या संबंध है। तो जानते हैं कि फुटबॉल में क्या होता है, एक बड़ी सी बॉल होती है जिसे आप फुटबॉल बोलते हैं, जिसे पैर से खेला जाता है, लेकिन बड़ी सी बॉल होती है। अब इसका संबंध क्रिकेट से कैसे है, तो अगर क्रिकेट में देखें तो क्रिकेट में भी एक बॉल होती है जिसको बैट से खेलते हैं। तो दोनों में समानता क्या है, दोनों में बॉल की समानता है, एक में बड़े जिसमें पैर से खेलने वाली बॉल है और एक में बैट से खेलने वाली बॉल है। तो बॉल क्या है, दोनों में समानता हो गई। अब कह रहे हैं कि उसी तरह से टेनिस का संबंध किससे है, तो अगर टेनिस को अगर आपने देखा होगा, जैसे बैडमिंटन आपने देखा है कि बैडमिंटन जो हाथ में चिड़िया को मारते हैं, उसी तरह टेनिस बॉल एक आती है, लेकिन जिससे खेला जाता है वो जो होता है वो सेम होता है। तो हमारा जो टेनिस का जो संबंध होगा वो बैडमिंटन से होगा। तो बैडमिंटन देखिए ऑप्शन नंबर बी में है, तो हम बी नंबर को Click कर देंगे।
ट्वेंटी थ्री नंबर देखिए क्वेश्चन कह रहा है कि यदि यदि किसी वर्ष का पहला दिन सोमवार हो तो उसी वर्ष फरवरी की अंतिम तारीख को कौन सा दिन होगा यदि वर्ष लीप वर्ष नहीं है। यहाँ देखिए लीप वर्ष शब्द आया है, इसको याद रखिएगा। तो देखिए कह रहा है कि यह कहने का मतलब यह है, अगर किसी देखिए कह रहा है कि पहला दिन, अगर किसी वर्ष का पहला दिन, तो वर्ष का पहला दिन कौन सा होता है, एक जनवरी। और एक जनवरी को कह रहा है कि अगर सोमवार हो तो एक जनवरी को अगर सोमवार हो तो फरवरी की, फरवरी का जो आखिरी जो महीना, महीने का जो आखिरी दिन होता है उस दिन को कौन सा दिन होगा उस तारीख को। तो हमें पहले क्या करेंगे, पहले कुछ बेसिक चीज़ें यहाँ नोट कर लेंगे। तो पहले हमें पता है कि जनवरी, जनवरी कितने दिन की होती है, पहले हम ये नोट कर लेंगे। हमें पता है जनवरी होती है इकतीस दिन की, तो हम यहाँ इकतीस दिन नोट कर लेंगे। और हमें प-, और ये फिर देखिए यहाँ कंडीशन है कि एक जनवरी को सोमवार था, तो हम यहाँ ये भी नोट कर लेंगे एक जनवरी को क्या है, सोमवार है। फिर आ जाते हैं फरवरी। अब देखिए फरवरी जो होता है अट्ठाईस दिन की भी होती है और उनतीस दिन की भी होती है। अब जानते रहिए अगर कहीं आ जाए लीप वर्ष, लीप वर्ष का मतलब होता है उनतीस दिन, और अगर कह दे कि लीप वर्ष नहीं है तो उसका मतलब होता है अट्ठाईस दिन। और क्वेश्चन में कह रहा है कि लीप वर्ष नहीं है, लीप वर्ष नहीं है, इसका मतलब कि फरवरी जो है अट्ठाईस दिन की है, तो मान लेंगे यहाँ अट्ठाईस दिन हो गई। अब क्या करना है, अब हमें ये करना है कि दोनों जो भी जो जनवरी और फरवरी दोनों के दिन को आपस में क्या कर देंगे, दोनों को जोड़ देंगे। तो उधर से इकतीस ले लेंगे और यहाँ से अट्ठाईस ले लेंगे। जब इकतीस और अट्ठाईस को आप ऐड कर देंगे तो हो जाएगा उनसठ दिन। तो हमारे पास उनसठ दिन टोटल आ चुके हैं। अब उनसठ दिन में हमें याद रखना है कि उनसठ दिन का जो पहला दिन है वो सोमवार है, क्योंकि वहाँ बताया गया कि एक जनवरी को सोमवार, तो उनसठवें दिन का जो पहला दिन है वो सोमवार है, इतना याद रखना है। अब क्या करेंगे, हमारे पास उनसठ दिन है तो हम करेंगे क्या, चूंकि सप्ताह में सात दिन होते हैं तो हम उनसठ में सात से भाग दे देंगे। जब उनसठ में आप सात से भाग दे देंगे तो हमें पता है कि सात आठे छप्पन होता है, तो हमें छप्पन दिन का हिसाब मिल जाएगा। तो यहाँ पे छप्पन दिन आ जाएगा कि छप्पन दिन को हमने यहाँ पे ऐड कर लिया है। तो जानते हैं कि सात से भाग देने के बाद जितना दिन आए, जैसे मान लिया छप्पन दिन आ गया तो स्टार्टिंग पहला दिन सोमवार था तो छप्पनवें दिन एक दिन पीछे चले जाएंगे। मतलब अगर पहला दिन सोमवार है तो छप्पनवें दिन एक दिन पीछे चले जाएंगे तो हो जाएगा रविवार। तो एक दिन पीछे चले गए तो हो गया रविवार, तो हम यहाँ नोट कर देंगे कि रविवार हो गया। अब सोच के बताइएगा, अब छप्पन दिन जो हो गया है, छप्पनवें दिन हो गया है रविवार।
अब क्या करेंगे, छप्पन के बाद कितने दिन बच रहा है, तीन दिन और बच रहा है, तो हम वन टू थ्री यहाँ लिख लेंगे, तीन दिन ये हो गया। अब रविवार है, रवि के बाद क्या है, रविवार के बाद सोमवार, सोमवार के मंगल, मंगल के बाद बुधवार आएगा तीसरे दिन। तो हमारा जो दिन होगा वो कौन सा दिन होगा, बुधवार होगा। जो फरवरी का जो लास्ट डे होगा उस दिन बुधवार होगा। बुधवार देखिए कहीं आंसर में आया है, देखिए आया है ऑप्शन नंबर ए में आया है, तो हम ए नंबर को Click कर देंगे।
ट्वेंटी फोर नंबर देखिए क्वेश्चन करा है कि यदि अंग्रेजी वर्णमाला को उल्टे क्रम में लिखा जाए तो बाईं ओर से, बाईं ओर मतलब लेफ्ट साइड से इक्कीसवें अक्षर के दाएं, दाएं मतलब राइट साइड या राइट तरफ और सातवां अक्षर कौन सा होगा। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले ए टू जेड लिख लेंगे, ए टू जेड उल्टी लिख लेंगे, A B C D, A B C D उल्टे क्रम में लिख लेंगे, तो हम कुछ इस टाइप से लिखा जाएगा जैसे ये आपको दिख रहा है। अब क्या करेंगे, उल्टे साइड से कह रहा है कि देखिए लेफ्ट साइड मतलब बाईं ओर से इक्कीसवां हमें काउंट करना है, बाईं मतलब लेफ्ट साइड से, लेफ्ट साइड मतलब जेड से, जेड से हमें इक्कीसवां देखना है। तो इक्कीसवां आप देखेंगे तो एफ पे आएगा इक्कीसवां, तो एफ पे मान लीजिए हम नोट कर ले रहे हैं कि एफ पे आ रहा है इक्कीसवां आ गया। अब क्या कह रहा है कि इक्कीसवें अक्षर के दाएं ओर, दाएं ओर मतलब राइट साइड सातवां अक्षर कौन सा हो, मतलब एफ से, एफ से राइट साइड में हमें देखना है सातवां अक्षर। अगर एफ से राइट साइड आप देखेंगे तो टोटल आपको कितने मिल रहे हैं, देखिए E D C B A, total कितने आपको मिल रहे हैं, फाइव ही मिल रहे हैं। तो यहाँ सात तो है ही नहीं, लेकिन याद रखिएगा इस टाइप के जब भी क्वेश्चन आते हैं तो आपको करना क्या है, चूंकि यहाँ ए बी सी डी जो भी आपने लिखा है ये उल्टे क्रम में लिखा है, तो यहाँ फाइव ए आ गया। अब ए के बाद फिर से शुरू हो जाएगा, लेकिन ए बी सी डी शुरू नहीं होगा, उल्टा चलेगा। जैसे ए हो गया, ए के बाद जेड हो जाएगा, जेड के बाद वाई हो जाएगा, वाई के बाद एक्स, एक्स के बाद डब्ल्यू, डब्ल्यू के बाद यू और सॉरी वी और वी के बाद यू हो जाएगा। तो ये हमारा उल्टा क्रम चलेगा, जहां से जो खत्म होगा जिस सीक्वेंस में वो चल रहा है उसी सीक्वेंस में फिर एक सर्किल चलता है, उसी तरह फिर शुरू हो जाएगा। तो मान लीजिए ये हो गया। अब यहाँ पे हम देखेंगे, अब काउंट करेंगे सातवां नंबर कौन सा आएगा, तो अगर आप काउंट करेंगे तो हमारा सातवां जो आएगा वो वाई पे सातवां आएगा। तो वाई देखेंगे कहीं ऑप्शन में आया है, देखिए कहीं नहीं आया है ऑप्शन में, तो यहाँ पे ऑप्शन ही गलत दिया गया है। तो हम यहाँ पे अपने से ऐड कर लेंगे कि इक्कीसवां का जो राइट साइड में होगा, राइट साइड में जो इक्कीसवें के सातवां नंबर जो आएगा वो होगा वाई, और वाई को हम अपने से ऐड कर लेंगे और यहाँ पे Click कर देंगे, वाई हमारा आंसर हो जाएगा। यहाँ आंसर गलत दिया गया, जानते रहिएगा।
ट्वेंटी फाइव नंबर देखिए क्वेश्चन हमारा जो कि लास्ट है, देखिए क्या कह रहे हैं कि पांच फ्लैट ए बी सी डी एवं ई इस प्रकार हैं कि ए ए के ऊपर ई, बी के नीचे सी, ए के नीचे बी और सी के ऊपर डी। तो कह रहा है क्वेश्चन कि सबसे नीचे कौन सा फ्लैट है। अब देखिए जैसे कंडीशन यहाँ पे क्वेश्चन में बताया जा रहा है सेम उसी कंडीशन हम ऐसे वन बाय वन करके नोट करते जाएंगे। तो पहली कंडीशन क्या है, देखिए पहली कंडीशन है कि ए के ऊपर ई है, ए के ऊपर ई है मतलब ई ऊपर है ए नीचे है, तो हम इसको नोट कर लेंगे ई ऊपर और ए नीचे जैसा आपको दिख रहा है। फिर क्या है, कह रहा है कि बी के नीचे सी है, तो सेम इसी तरह हम नोट कर लेंगे एक और यहाँ पे साइड में कि बी के नीचे सी है, तो एक और यहाँ पे पेयर बना लेंगे, बी को ऊपर कर देंगे सी के नीचे कर देंगे, तो ए बी के नीचे सी हो जाएगा।
अब कह रहा है क्वेश्चन कि ए के नीचे बी है, तो ए के नीचे बी है तो इसका मतलब कि इस स्ट्रक्चर को उठाकर जो हमारा बी और सी वाला है इसको उठाकर हम नीचे ए के कर दें तो जो है ए के नीचे बी हो जाएगा, तो हम इसको नीचे कर देंगे तो हो जाएगा ए के नीचे बी। फिर कह रहा है कि सी के ऊपर डी है, सी के ऊपर डी है, इसका मतलब कि ए के नीचे बी तो है लेकिन सी के ऊपर डी भी है, तो दोनों के बीच में इसका मतलब डी होना चाहिए। तो हम यहाँ पे क्या कर देंगे, सी के ऊपर डी, तो बीच में डी को ऐड कर देंगे। अब कह रहा है कि सबसे नीचे कौन सा फ्लैट है, तो आप खुद ही देख सकते हैं सबसे नीचे कौन सा है, सी ही है, तो हमारा सी आंसर हो जाएगा। सी देखें कहाँ है, देखो ऑप्शन नंबर सी में है, तो हम सी नंबर को Click कर देंगे। अगर ये पूछता है कि सबसे ऊपर कौन सा फ्लैट है तो सबसे ऊपर कौन सा ई है, लेकिन पूछा है सबसे नीचे तो हमारा सी हो जाएगा, तो हम यहाँ पे सी नंबर को Click कर देंगे। तो मे भी आपको सारे क्वेश्चन यहाँ समझ में आ गए होंगे, सारी चीज़ समझ में आ गई हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और आप कमेंट जरूर करें। तो चलिए कितने रखते हैं। Thank you very much for watching this video.